हेलो दोस्तों, hd fashion में आप सभी का स्वागत है। आज मैं इस साड़ी को, ये नेट की साड़ी है, इसे मैं रेडीमेड साड़ी में कन्वर्ट करने वाली हूँ। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो आप ये वाला पार्ट देख रहे हैं, ये है हमारा ब्लाउज़ वाली साइड वाला पार्ट। तो मैंने ब्लाउज़ यहाँ से अलग कर दिया है। तो अब मैं यहाँ से कमर का मेजरमेंट लूँगी। मेरी कमर है थर्टी टू इंचेस, तो उसमें मैं टेन इंच प्लस करूँगी, जो कि हो जाएगा forty two inches. Forty two inch में मार्क करने के बाद यहाँ पर मैं छोटा सा कट डाल रही हूँ, ताकि बाद में मुझे पता चल सके कि यहाँ पे मार्क एक्चुअली मिट जाता है नेट के फैब्रिक पे। तो कट डालने से पता चल जाएगा कि कमर का मार्क है। इतने पोर्शन पे हमारी बेल्ट आएगी, तो ये बेल्ट वाला पोर्शन हो गया। अब बारी आती है दूसरी साइड, यानी कि पल्ले वाली साइड। यहाँ पर मैं आपको पल्ले का मेजरमेंट बताती हूँ। तो यहाँ पर मैंने नापा तो उसके अकॉर्डिंग आ रहा था 85 इंचेस। होपफुली आपका भी इतना ही होगा। जितना भी पल्ला है 85 या 86 या उससे भी ज़्यादा, तो उतना पोर्शन छोड़ देना। और अगर आपकी हाइट छोटी है तो उस अकॉर्डिंग फैब्रिक एडजस्ट कर लेना। पल्ला मेजर करने के बाद जो हमारा जो सेंटर का पोर्शन है, यानी कि कमर और पल्ले के बीच का जो पोर्शन है, जितना भी फैब्रिक है उस पर हम डालने वाले हैं प्लीट्स। प्लीट्स डालने के लिए हम यहाँ से जो हमने कट डाला था वहाँ से शुरू करेंगे। तो सबसे पहली जो प्लीट होगी वो हमारी थोड़ी बड़ी होगी और बाकी सारी इक्वल जाएंगी। तो जो हमारी पहली प्लीट है वो है हमारी 18 इंचेस की, फुल में 18 है। जब आप इसे फोल्ड करोगे तो वो 9 इंचेस की हो जाएगी। तो ये पहली प्लेट मैं डाल रही हूँ 18 इंचेस की और इसे अब मैं डबल कर लूँगी तो ये 9 इंचेस हो जाएगी। और फिर मैं इसे पिन की हेल्प से सिक्योर कर लूँगी। अगर आप पिन नहीं लगा पा रहे, यानी कि पिन नहीं है आपके पास, तो आप इसे कच्चा भी कर सकते हैं सुई धागे से। अब बारी आती है आगे की प्लेट्स की। तो आगे के जो प्लेट्स हैं वो है हमारी 12 इंचेस, यानी कि फुल में 12 इंचेस, जब हम इसे फोल्ड करेंगे तो 6 इंचेस हो जाएगी। तो बाकी की सारी प्लेट्स हमारी 6 इंचेस ही डलने वाली हैं। यहाँ पर ये मेरी सारी प्लीट्स ऑलमोस्ट सारी डल चुकी हैं। अगर आपका यहाँ पे जो बॉर्डर वाला साइड है उसमें फैब्रिक बचे तो छोटी प्लीट डाल देना, मेरा बचा नहीं इसलिए मैंने पूरी ही इक्वल करके डाल दी है। यहाँ पे मैंने सारी पिंस लगा दी हैं। एक ऊपर की तरफ भी हम इक्वल करके पिंस लगा लेंगे क्योंकि अभी हम यहाँ पे सिलाई लगाने वाले हैं। जो हमारी प्लीट्स वाली साइड है अभी हम उस पर भी सिलाई लगाएंगे। उस पर हम 10 इंचेस अप्रॉक्स सिलाई लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर मैं लेंथ कम करूँगी। अगर आप लेंथ कम नहीं कर रहे साड़ी की तो आप 5 इंचेस ही सिलाई लगाना। तो ये हमने सिक्योर कर लिया है। अब बारी आती है सिलाई की, तो मैं अब आपको सिलाई पर बताती हूँ कि किस टाइप से। तो ये हमारा प्लीट्स वाला पोर्शन है, सबसे पहले हम प्लीट्स वाले पोर्शन पर सिलाई लगाएंगे।
जब सिलाई यहाँ तक पहुँच जाए तो उसे टर्न कर लेना और प्लीट्स पे सिलाई लगानी है। अब हमने अभी मैं यहाँ पर फाइव इंचेस अप्रॉक्स सिलाई लगा रही हूँ। तो यहाँ पर प्लेट्स पर मैंने सिलाई लगा दिया है। अब मुझे एक फैब्रिक चाहिए, यानी कि एक पट्टी चाहिए। चार इंच की ये पट्टी है जो कि मुझे इससे मैचिंग का ही कपड़ा चाहिए, ठीक है। और अब ये है इलास्टिक जो कि मैंने ली है एट इंचेस की। और ये वाला जो पेस्टिंग है, पेस्टिंग ले लीजिए या बुकरम ले लीजिए, जैसा आपको कन्वीनियंट हो। ये मैंने ली है सिक्सटीन इंचेस की दो, क्योंकि हमारी कमर का साइज़ था थर्टी टू इंचेस, तो मैंने उसका हाफ यानी कि दो पट्टियाँ ले ली हैं। बेल्ट बनाने से पहले हम साड़ी की लेंथ ले लेंगे। अगर आपको पूरी साड़ी की लेंथ चाहिए तो प्लीज़ मार्क मत करना, वरना ये मैंने जैसे मार्क किया है, ये मैंने ली है फोर्टी इंचेस, नीचे से फोर्टी इंचेस ली है। तो ये मार्क करने के बाद अब इस पर हम बेल्ट लगाएंगे। सबसे पहले हम बेल्ट रेडी करते हैं। तो यहाँ पे जो पेस्टिंग मैंने ली है, पेस्टिंग लेने के बाद इसके साथ मैंने इलास्टिक अटैच कर दिया है। एक तरफ इलास्टिक अटैच करने के बाद अब बारी आती है दूसरी तरफ, यानी कि इलास्टिक के साथ पेस्टिंग फिर से अटैच कर देंगे।
अब इन दोनों को जॉइंट करने के बाद जो हमने फैब्रिक यानी कि पट्टी ली थी उसके साथ इसे जॉइंट कर देंगे कुछ इस तरीके से। यहाँ पर जो पेस्टिंग है उसके बिल्कुल साथ साथ सिलाई लगानी है। अगर आप बिगनर हो तो सिलाई लगाने का एक और तरीका है, चौक लीजिए और पेस्टिंग के साथ साथ बिल्कुल एक मार्क कर दीजिए, जिससे आपको सिलाई लगाने में आसानी होगी। आपको बस उस मार्क पर सिलाई लगाते हुए जाना है। पेस्टिंग पे हम सीधी सीधी सिलाई लगा देंगे बिना खींचे। जब हमारी इलास्टिक की बारी आएगी तो इलास्टिक हमें खींच के लगाना है। जब इलास्टिक कंप्लीट हो जाए तो पेस्टिंग पे फिर से आ जाओगे आप और फिर हमने सीधी सीधी सिलाई लगानी है बिना खींचे। यहाँ पर बेल्ट हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम उसी पे अटैच करेंगे, यानी कि साड़ी पे अटैच करेंगे जहाँ पे हमने मार्क किया था। तो ये मार्क हमने उल्टी साइड किया था, लेकिन अटैच हमने सीधी साइड करना है। तो यहाँ पर बेल्ट मैं पल्ले वाली साइड से शुरू कर रही हूँ। तो यहाँ पर हमने जहाँ पर भी मार्क किया था उसी के सीध में बिल्कुल लेते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे। सबसे पहले हम ये वाले पोर्शन को सिक्योर कर लेंगे सिलाई लगाकर, ताकि ये बाद में हिले ना या निकले ना कपड़ा।
तो एक साइड हमारी बेल्ट लग चुकी है, अब हम ये एक्स्ट्रा पोर्शन को कट कर लेंगे। कट करने के बाद जो हमारा बेल्ट वाला पोर्शन है, यानी कि प्लीटो वाली साइड थी, उस पर एक एक हुक लगा देंगे और ये हुक छः इंच या सात इंच के गैप में लगेंगे। यहाँ पर हमारे दोनों हुक लग चुके हैं। अब इस पट्टी को हम फोल्ड करेंगे और उस पर एक एक सिलाई लगाएंगे। फोल्ड करते वक्त जो हम सिलाई लगाएंगे वो हमारी फ्रंट पर दिखेगी, जैसे पैंट की बेल्ट होती है उसी तरीके से वो फिनिशिंग की लगती है, सेम वैसे ही दिखनी चाहिए। यहाँ पर ये हमारी सिलाई बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। अब बारी आती है जो हमारे जो ब्लाउज़ वाली साइड थी उस पोर्शन को फोल्ड करने की। आप चाहो तो इसे पीको भी करवा सकती हो, मैं यहाँ पर फोल्ड कर रही हूँ।
इसे फोल्ड करने के बाद अब मैं लगाऊंगी हुक, जो कि हमारे लगेंगे बेल्ट पर। जो हमने बेल्ट बनाई थी पहले मैं उसे मेजरमेंट करती हूँ कि मेजर करके आ कितनी रही है। तो हमारा मेजरमेंट था थर्टी टू इंचेस और ये आ रही है हमारी थर्टी इंचेस। उसका रीज़न ये भी है क्योंकि हमने इलास्टिक डाला है तो थोड़ा स्ट्रेच रहेगा, फिटिंग की रहेगी। और यहाँ पर जो हमने हुक लगाए थे उसका दूसरा पार्ट लगाने के लिए हम यहाँ पे मार्क कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो हमने मार्क किया है वो बिल्कुल इक्वल रख के किया है और अब हम इस पर दूसरे उसके हुक होते हैं वो वाले अब लगा देंगे। तो यहाँ पर अब ये दोनों हुक लग चुके हैं। ये हमारी साड़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है, रेडीमेड स्टाइल हो चुकी है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।